नमस्कार, आपका स्वागत है Raaznama Tv पे, मैं पूनम आपके साथ। फिल्म एनिमल 1 दिसंबर को सिनेमाघरों में रिलीज हो रही है। इसमें बॉबी देओल विलेन बने नजर आएंगे। मीडिया रिपोर्ट्स में कहा जा रहा है कि फिल्म में बॉबी का कैरेक्टर बहुत ही यूनिक है। एनिमल में उनका एक भी डायलॉग सुनने को नहीं मिलेगा, लेकिन वो सरप्राइज पैकेज से कम नहीं होंगे। वैसे एनिमल करियर के लिहाज से बॉबी के लिए बेहद अहम फिल्म है। वो बॉलीवुड में 28 साल से हैं, लेकिन आज तक एक ब्लॉकबस्टर फिल्म के लिए तरस रहे हैं। उनकी 40 में से 28 फिल्में डिजास्टर साबित हुई हैं और केवल 6 फिल्में हिट हुई हैं। बुरे दौर में उन्होंने सलमान खान से मदद मांगते हुए कहा था, मामू मुझे काम दें। उम्मीद की जा रही है कि एनिमल के जरिए बॉबी के करियर से ब्लॉकबस्टर फिल्मों का सूखा मिट जाएगा और उन्हें ज़बरदस्त सफलता मिलेगी। बॉबी देओल ने अपनी एक्टिंग करियर की शुरुआत बतौर चाइल्ड आर्टिस्ट फिल्म धर्मवीर से की थी। 1977 में आई इस फिल्म में बॉबी के पिता धर्मेंद्र ने लीड किरदार निभाया था। उस दौरान बॉबी महज 8 साल के थे। बतौर हीरो बॉबी ने 1995 में रिलीज हुई फिल्म बरसात से डेब्यू किया था। इस फिल्म से ट्विंकल खन्ना ने भी अपने करियर की शुरुआत की थी। फिल्म को रिलीज होने में काफ़ी मुश्किलें आई थी। एक इंटरव्यू में बॉबी ने बताया था कि इसे बनने में पूरे 5 साल लगे थे, क्योंकि पहले शेखर कपूर फिल्म डायरेक्ट करने वाले थे, लेकिन 27 दिन की शूटिंग के बाद उन्होंने फिल्म बैंडिट क्वीन के लिए फिल्म बरसात को छोड़ दिया था। इसके बाद फिल्म मेकर राजकुमार संतोषी फिल्म से जुड़े, लेकिन उन्होंने स्क्रिप्ट में कुछ बदलाव करने के लिए कहा, जिससे इसकी मेकिंग और डिले हो गई। फिल्म बरसात जब बनी तो बॉबी 22 साल के थे और रिलीज के वक्त वो 26 साल के हो चुके थे। फिल्म सुपरहिट रही। बादल का किरदार निभाकर पहली ही फिल्म से बॉबी को देश भर में पहचान मिली और फिल्म फेयर बेस्ट डेब्यू अवार्ड भी मिला। इसी के साथ बने रहे Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।